कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाने से हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेंगे।
हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले series board, लाइन testing का series board है जो हमारे बहुत काम में आता है। हर चीज़ चेक होती है और हमारा सब काम इसके बिना अधूरा है। तो series board बड़ी आसानी से बनाएंगे और पूरी कंप्लीट वायरिंग के साथ आप देख सकते हैं। पूरा वीडियो बनते हुए देखिए और वायरिंग भी चेक करिए, आपको पूरी तरह से वीडियो कंप्लीट मिल जाएगा। तो इसके दोनों प्लग बैठाना है साइड साइड में, दो प्लग बैठा लेंगे, एक सीरीज़ का एक डायरेक्ट का, और बीच में दो स्विच बैठा लेंगे। तो ये देख सकते हैं, पूरा कंप्लीट वीडियो में देखते रहे, वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो पूरा देखिए, तो आपको समझ में आएगा किस तरह से बोर्ड बनता है और किस तरह से इसकी वायरिंग होती है। आपको कंप्लीट बोर्ड बना के दिखाता हूँ, बने रहे हमारे वीडियो के साथ। ये देख सकते हैं दोस्तों आप, दो सॉकेट और दो स्विच हमने फिट कर लिए, ये कंप्लीट हो चुका है। और ये होल्डर है, ये बैक कवर में साइड से इसको होल्डर को फिट करके दो वायर हमने बाहर निकाल दिए। अब इसकी वायरिंग आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखना, और आपको अगर नहीं समझा तो आप वीडियो को रिपीट करके पूरी तरह से देख सकते हैं। एक वायर का छोटा सा अपन ने टुकड़ा काट लिए है, एक स्विच में लगा लिए है। अब दूसरी वायर का सॉकेट से सॉकेट एक टुकड़ा लेना है अपने को। ये फेस का जॉइंट मारे है अपन ने, और ये एक न्यूट्रल का है। ये एक सॉकेट में फिट कर लिए, दूसरे सॉकेट तक पहुंच जाएगा। एक एक करके ध्यान से देख सकते हैं आप, ये दूसरे सॉकेट वाले पॉइंट में चल जाएगा, इसमें न्यूट्रल रहेगा अपना। और जो दूसरा स्विच में पहले लगाया अपन ने, स्विच से स्विच, वो फेस का वायर है। अब ये जो बड़ी वायर है अपनी मेन वायर, इसको ले लिए अपने। कौन सी वायर कहाँ लगाना है ध्यान से देखिए। ये न्यूट्रल वाली वायर में एक वायर को अपने जॉइंट कर दिए है और सॉकेट में डाल दिए। ये दोनों सॉकेट में अपना न्यूट्रल लग चुका है। जिस तरह सादे बोर्ड में लगाते उसी तरह से न्यूट्रल सॉकेट में दोनों जगह लग चुका है। ये फेस का वायर, अभी फेस का वायर बटन वाला जो फेस का नीचे वाला पॉइंट है उसके अंदर जॉइंट करके इसको भी बटन में डाल देते हैं। ये फेस न्यूट्रल बरोबर लग चुका है अपना। सादे बोर्ड में जिस तरह वायरिंग होती है ये भी उसी तरह से है। इसमें series board का सिर्फ कनेक्शन थोड़ा चेंज है। आप इसको गौर से देख के पूरी तरह समझ सकते हो। ये न्यूट्रल है और ये फेस है, और ये अपनी दो वायर मेन बाहर निकल चुकी है। इस तरह से अभी ये वायर इतनी हो चुकी है। अब series board का कनेक्शन बाकी है अपना, और एक जो प्लग है उसको डायरेक्ट कनेक्शन देना है अपना लाइन का, और एक को सीरीज़ कनेक्शन देना है टेस्टिंग के लिए। तो इसको हाफ बोलते हैं। ये बटन के ऊपर वाले पॉइंट में और एक सॉकेट में डाल देंगे इसमें। ये प्लग अपना मेन वाला हो गया।
ये मेन कनेक्शन के अंदर इस तरह से डालना है। ये मेन वाला प्लग अपना कंप्लीट हो चुका है। अब अपना बाकी है सीरीज़ का कनेक्शन। तो देख सकते हैं गाइस, सादे वाला कनेक्शन है अपना, ये रेगुलर है। ये सादा प्लग अपना मेन सप्लाई में चालू हो चुका है। अब सीरीज कनेक्शन बाकी है। ये जो होल्डर की दो वायर है, अब इसको सीरीज़ में जोड़ना है अपनों को, ताकि अपना series board testing के लिए रेडी हो जाए। ये प्लग का एक जो पॉइंट खाली है, इसमें एक लाइट का होल्डर का वायर डाल देना है अपनों को। ये लगा दिया अपन ने प्लग के एक साइड में, और एक साइड में अपना न्यूट्रल आ चुका है। प्लग के दूसरे साइड में होल्डर का वायर आ चुका है, और जो होल्डर का दूसरा पॉइंट है ये बटन के अंदर आ चुका है। तो गाइस ये हो गया सीरीज कनेक्शन। फेस बटन में आएंगे, होल्डर में जाएगा, लाइट के बाद प्लग में जाएगा। और जब अपन प्लग सीरीज को डायरेक्ट करेंगे, जब इसमें सप्लाई मिलेगा, ये घूम के जाता है। तो ये सीरीज वायर कनेक्शन हो चुका है अपना। ये न्यूट्रल वायर है और फेस वायर बटन के थ्रू, लाइट के थ्रू प्लग में सीरीज में गया है। ये series board अपना कंप्लीट। चलो इसको फिट करके आपको रेडी करके दिखा देता हूँ। दोस्तों बने रहे वीडियो में, पूरा बोर्ड फिटिंग करके आपको कंप्लीट टेस्टिंग दिखाता हूँ। पूरा ओके टेस्टिंग देख लीजिए बोर्ड। और वायर नहीं, वायरिंग नहीं समझ में आई हो तो वीडियो को थोड़ा सा रिपीट करके डबल देख सकते हैं। कुछ इस तरह से अपना ये बोर्ड फिटिंग हो चुका है। इसको लगा के कंप्लीट करके दिखा देता हूँ। लाइट लगा के पूरी टेस्टिंग होके चेक करके आपको दिखाता हूँ गाइस। पूरी तरह से आपके समझ में आ जाएगा, एकदम बहुत आसान है। सो गाइस अपना बोर्ड पूरा कंप्लीट हो चुका है। पिन वगैरह लगा के, होल्डर लगा के, अब आपको लाइन में लगा के चेक करके दिखा देता हूँ। ये लाइट भी लग चुका है अपना। और इस बोर्ड को आप कहीं भी ले जा सकते हैं, जगह पे फिट कर सकते हैं। ये एक प्लग मेन वाला है और एक सीरीज़ वाला है, ये ध्यान रखना है आपको, मेन कौन सा है, सीरीज़ का कौन सा है, इस पर पार्किंग मार्किंग कर लेना है ताकि आपको समझ में जल्द से जल्द आ जाए। ये वायर का थोड़ा लगा के लाइट ऑन करके देख लेते हैं अपन। ये सीरीज़ वाला कनेक्शन है अपना गाइस, और इधर वाला मेन वाला है। तो हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में।